तो hey guys, welcome back to our channel gossip with suman. तो भाई सपना का जो है ब्लॉग आया था स्नैपी गर्ल का, आप सबने देखा होगा, बहुत ज़्यादा रो रही थी उसमें और उनको देख के जो है ना काफ़ी ज़्यादा इमोशनल भी लगता है यार खुद को भी। तो काफ़ी लोगों के कुछ क्वेश्चंस थे कि ऐसा क्या हुआ था कि उन्होंने जो है अपनी मम्मी से बात करना बंद कर दिया था या फिर इन्होंने जो है रिश्ते ही ख़त्म कर दिए थे अपनी मम्मी पापा से या अपने मायके से। तो मैं बता दूं, हुआ कुछ ऐसा था जब इनके हस्बैंड राजवीर की जो मतलब जब गए थे वो, तो उसके बाद जो है कुछ ही दिन बाद इनकी भतीजी का बर्थडे आता है। तो इनकी भतीजी का बर्थडे था, पुन्नू नाम है शायद उनका। तो उस इनके जो ब्रदर हैं वो केक ले आए थे। केक ला के और उन्होंने जो है सिर्फ़ और सिर्फ केक कट करवाया था बस उस बच्चे से, बाकी कुछ भी कहें तो ऐसा सेलिब्रेशन नहीं किया था। और केक कट किया था तो उन्होंने उस चीज़ का व्लॉग भी बनाया था, जो कि सरासर जो है काफ़ी ज़्यादा मतलब बुरा लगा उस टाइम पे, क्योंकि इनकी बेटी के साथ जो है इतना कुछ हुआ और ये लोग जो है वहाँ पर केक कट कर रहे थे। तो इस चीज़ की खबर जो है सपना की जो फ्रेंड है शिवी, शिवी ने सपना को बता दिया था। तो सपना ने जैसे ही सुना तो उसको बहुत ज़्यादा बुरा लगा और ये जो स्क्रीनशॉट था ये काफ़ी ज़्यादा वायरल भी हो गया था और ये खुद शिवी ने लगाया था। लेकिन इस चीज़ के वायरल होने के बाद सपना को इतना गुस्सा आया अपनी फैमिली के ऊपर कि उन्होंने जो है उनसे बातचीत करनी बिल्कुल बंद कर दी। और तो और जो सपना के जितने फैंस थे, फ़ैन फॉलोइंग जो भी थे, सब लोग जाके इनकी मम्मी, इनके भाई को भला बुरा बोलने लग गए थे। तो इसी चीज़ के पीछे बस ना तो देखो सपना को अच्छा लगा और ना ही सपना के सास ससुर को अच्छा लगा। इधर से देखा जाए तो वैसे गलत भी है कि अगर देखो इनके सास ससुर के दोनों बेटे थे, दो ही थे और दोनों बेटे भगवान ने छीन लिए और उसके बाद सपना के पास भी कुछ नहीं बचा और वहाँ पर अगर उनके मम्मी पापा एक महीने के अंदर ही इस टाइप का अगर मतलब कोई सेलिब्रेशन कर रहे थे तो वो देखो नहीं करना चाहिए था उन लोगों को, और अगर उन्होंने किया भी तो उनको सोशल मीडिया पे बिल्कुल नहीं लाना चाहिए था। लेकिन बात करें शिवी की तो काफ़ी लोगों ने बोला कि शिवी ने ही आग लगवाई थी इस चीज़ की, अगर शिवी ना बताती तो शायद उसको पता नहीं चलता और पता चलता भी तो शायद वो इतना मतलब जो है माइंड पे नहीं लेती। जैसा कि शिवी ने कुछ बड़ा चढ़ा के बताया कि ये सब क्या हो रहा है, अच्छा नहीं लग रहा, तो शिवी ने कुछ ऐसा बोला तो इसकी वजह से शिवी को भी काफ़ी कुछ भला बुरा सुनने को मिला था। काफ़ी लोगों ने भी बोला कि शिवी के कारण ही आज सपना और उसकी जो फैमिली है माँ बेटी के बीच में भी इनका इन्होंने जो है लड़ाई करवा दी है माँ बेटी की, तो काफ़ी कुछ हुआ था, तो ये कारण था। और दूसरी बात कर ले सपना की, तो सपना बहुत ही जिम्मेदार जो है ना एक बहू है, जिसने कि देखिए उसके पास इस टाइम कुछ नहीं है, दो दो हस्बैंड खोने के बाद भी काफ़ी लड़कियां होती हैं कि जब उनके पास कुछ नहीं बचता तो सब कुछ छोड़ के अपने मायके चली जाती हैं अपने बच्चों को लेके। लेकिन नहीं, सपना ने मतलब बहुत अच्छे से जिम्मेवारी निभाई और अभी निभा भी रही और निभाएगी आने वाले टाइम में। उसने जो अपने सास ससुर को अपनी मम्मी पापा के से भी ऊपर समझा और वो यहीं रही और उनकी सेवा भी करती है। तो बस इसीलिए कि भाई उनको बुरा ना लग जाए तो वो अपनी मम्मी से बात नहीं कर रही थी। और बात करें इनकी जेठानी की, तो उधर से जब से जेठानी ने इनके ऊपर इल्ज़ाम लगाने शुरू किए हैं और सबको जब से पता लगा इनकी जेठानी का किस तरीके से उनका बिहेव रहता है, हालांकि उनके हस्बैंड भी हैं, सब कुछ है, सब कुछ होते हुए भी वो अपने सास ससुर के साथ नहीं रहती, इतना गंदा बिहेव उनके साथ करती, जबकि काफ़ी वीडियोस भी वायरल हुई, सब लोगों ने देखा। तो कितना ही अलग है ये, मतलब एक घर है, दो बहुएँ हैं देख लो, और दोनों कितना चेंज है। इधर से सपना को देखा जाए तो काफ़ी ही मेहनती, जिम्मेवारी जो है मतलब वो रखती है। उनकी जेठानी की बात की जाए तो वो कुछ नहीं समझती, सिर्फ वो समझती है कि सिर्फ मैं और मेरी बेटी, बाकी कोई नहीं। और सपना को कहीं ना कहीं डर भी था कि अगर वो मतलब कि इतना उनके मम्मी पापा ने हर्ट किया है सपना की फैमिली को, सास ससुर को, तो अगर वो अपने सास ससुर ससुर से ऊपर होके उनसे बात करती है तो कहीं ये लोग हर्ट ना हो जाएं। और वही है कि उनके पास अब कुछ नहीं है, देखो उनकी बच्चियों के पास मतलब बाप का साया उठ चुका है, उनके पास सिर्फ दादा दादी है, तो वो भी ना छिन जाए कहीं ना कहीं। तो बस इसीलिए जो है सपना थोड़ा सा जो है मतलब पेशेंस भी लगा लो उसके अंदर है, इतना टाइम से वो चुप रही, कितने महीने हो गए, और इतने महीने बाद अब उसने अपनी मम्मी से अपने भाई से बात करी। इवन वो बोल भी रही थी कि वो मिलने आते हैं, हाँ वो मिलने आते हैं सपना से, बिल्कुल मिलने आते हैं, जैसा कि वो अपने व्लॉग में भी बताते रहते हैं। लेकिन वही है कि वो उनसे बात नहीं करती थी सिर्फ अपने सास ससुर की वजह से। लेकिन अब उसे परमिशन मिली है तो उसने सॉरी भी बोला और उसका जो है मन भी हल्का हो गया कि दोबारा से चलो रिश्ते दोबारा से अच्छे हो गए। रीज़न था एक सपना का और उनकी मम्मी के बीच में जो भी मिसअंडरस्टैंडिंग हुई थी तो वो बर्थडे के लिए ही हुई थी। और आप लोगों का क्या कहना है इस बारे में comment करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको ये पॉडकास्ट पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए एंड बेल नोटिफिकेशन ऑन करना बिल्कुल ना भूलें। सो बाय बाय, मिलते हैं आपसे एक न्यू वीडियो में। बाय।